Hello everyone, welcome to study Chakra. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Capillary एक्शन के बारे में। Capillary एक्शन को Capillarity भी कहा जाता है और हम लोग ये देखेंगे कि Capillary एक्शन के पीछे क्या कारण होता है, क्या रीजन होता है। ठीक है, देखो कोई भी आप एक पतला ट्यूब लो, बहुत ही पतला, राइट, जैसे आप देख सकते हो जो रिफिल होता है ना आपका पेन का रिफिल, तो उसमें देखो ये जो होल होता है वो कितना कितना पतला होल होता है। इस होल को हम लोग बोर बोलते हैं। तो कोई भी एक पतला सा ट्यूब अगर आप लेते हो तो उसको हम लोग कैपिलरी बोलते हैं। ठीक है, जिसमें वेरी फाइन बोर मतलब बहुत ही पतला होल हो, and that tube is known as capillary, right. अगर ऐसे किसी कैपिलरी को आप किसी लिक्विड में डालते हो, जैसे मान लो ये लिक्विड है, लिक्विड में पानी भरा हुआ है, तो होता क्या है कि लिक्विड का जो लेवल है मान लो यहाँ पे है, आपका जो बर्तन या वेसल जिसमें भी लिक्विड रखा हुआ होगा उसमें अगर मान लो लेवल यहाँ पे है, तो आप देखोगे कि जैसे ही कैपिलरी आप इसके अंदर डिप करते हो, इसके अंदर डुबो देते हो, तो कैपिलरी के अंदर जो लिक्विड होता है वो थोड़ा सा ऊपर उड़ जाता है, यहाँ तक आ जाता है। तो ये जो कैपिलरी ट्यूब के अंदर लिक्विड का ऊपर उठना होता है, मतलब बाहर लेवल कुछ और है और अंदर लेवल ऊपर आ चुका है, इसे राइज ऑफ लिक्विड को हम लोग Capillary एक्शन बोलते हैं। कोई भी एक पतला ट्यूब अगर आप किसी लिक्विड में डालते हो तो लिक्विड का जो लेवल है कैपिलरी में उस लेवल से लिक्विड ऊपर उठ जाता है, इसको आप Capillary एक्शन बोलते हो या फिर Capillarity. ठीक है, अच्छा कई बार क्या होता है वो लिक्विड पे डिपेंड करता है, कुछ ऐसे लिक्विड्स भी होते हैं जिसके अंदर आप कैपिलरी डालोगे तो लिक्विड ऊपर उठने के बजाय नीचे गिर जाता है। मान लो आपने एक ट्यूब इसके अंदर इस तरह से डाल दिया है तो इसमें ऊपर उठने के बजाय लिक्विड का जो लेवल है वो नीचे भी आ जाता है, तो बाहर लिक्विड का लेवल ऊपर होगा और ये नीचे गिर जाता है, तो इवन कैपिलरी फॉल भी होता है। तो इसके पहले वाले केस में जिसमें लिक्विड ऊपर उठ रहा था उसको हम कैपिलरी राइज बोलते हैं, और यहाँ पे लिक्विड लेवल क्योंकि नीचे जा रहा है तो इसमें कैपिलरी फॉल बोलते हैं। अब एक चीज, जिस जो लिक्विड सॉलिड को वेट करता है, हम लोग ने एक्चुअली में इसके बारे में ऑलरेडी पढ़ रखा था, जो एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट है उसमें मैंने आपको बताया था कि अगर लिक्विड सॉलिड को वेट करता है तो एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट एक्यूट होता है। जैसे अगर आप पानी और ग्लास ले लो तो पानी ग्लास को वेट करता है, तो पानी और ग्लास लोगे तो ऐसे केस में ग्लास को पानी जो है, वाटर जो है वो वेट करता है। ऐसे केस में आपका जो ये लिक्विड लेवल होगा कैपिलरी के अंदर वो राइज हो जाता है, ऊपर की ओर उठता है। मतलब कहने का अर्थ ये है कि अगर आपने पानी लिया और पानी के अंदर ग्लास का ट्यूब डाला तो पानी एक ऐसा लिक्विड है जो ग्लास को वेट कर सकता है, तो ऐसे केस में आपका जो लिक्विड लेवल होगा कैपिलरी के अंदर वो राइज हो जाएगा, ऊपर उठ जाएगा। अगर आपका Capillary ट्यूब ऐसे सॉलिड का बना हुआ है जिस सॉलिड को लिक्विड वेट नहीं कर सकता, गीला नहीं कर सकता, ऐसे केस में लिक्विड लेवल फॉल हो जाता है। और ये केस होता है कि अगर आपने यहाँ पे वाटर की जगह पे मर्क्यूरी ले लिया तो मर्क्यूरी आपके ग्लास को वेट नहीं कर पाएगा, गीला नहीं कर पाएगा ट्यूब को। और इसके वजह से होता क्या है, इस केस में क्या होता है, मर्क्यूरी का लेवल ऊपर उठने के बजाय नीचे चला जाता है इस तरीके से, ठीक है। अब ये लिक्विड लेवल ऊपर क्यों जाता है, नीचे क्यों जाता है, इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देखेंगे। पर फिलहाल यहाँ पे देख लेते हैं कि आपको कैपिलरी एक्शन का एग्जाम्पल कहाँ देखने को मिलता है। कई जगहों पे आप डेली लाइफ में कैपिलरी एक्शन का एग्जाम्पल देख सकते हो। जैसे कि अगर मान लो आपका कोई कपड़ा का एक एंड किसी पानी में ऐसे डूब जाता है, पानी के टच में आ जाता है, कांटेक्ट में आ जाता है, तो आप देखोगे धीरे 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 जो है कपड़ा गीला होने लग जाता है और लिक्विड जो है वो बाकी कपड़े के पार्ट में भी घुसने चले जाता है। आप बस एक टॉवल का एक पार्ट पानी के अंदर डालो, धीरे धीरे वो क्या करता है, सारे पानी को खींच लेता है और पानी और ऊपर तक चले जाता है। इसका रीजन ये होता है कि आपका जो टॉवल है, टॉवल में छोटे-छोटे स्पोर्स होते हैं, होल्स होते हैं, और ये होल्स कैपिलरी का काम करता है, ये आपके ट्यूब का काम करता है, और इसी ट्यूब के अंदर से लिक्विड चलते जाता है, घुसते चला जाता है ऊपर, बिकॉज ऑफ कैपिलरी एक्शन, समझे। इवन आपने, अ, स्पॉन्ज देखा होगा, स्पॉन्ज को अगर आप पानी पे रखोगे तो स्पॉन्ज वो पानी को सोख लेता है। अब उसमें भी आप देखो कि स्पॉन्ज के अंदर छोटे-छोटे होल्स होते हैं, स्पोर्स होते हैं, और वो एग्जैक्टली इसी कैपिलरी ट्यूब की तरह काम करता है। वहां पे भी होता है कैपिलरी एक्शन, जिसके वजह से वो पानी ऊपर की ओर चढ़ जाता है। इवन आपको पता है कि जो, अ, जो पेड़ होते हैं हमारे, ट्रीज होते हैं, उनको न्यूट्रिएंट्स चाहिए होता है, और वो न्यूट्रिएंट्स जो है वो वाटर के अंदर होता है, जो कि ज़मीन के अंदर होता है। वाटर प्लस उसके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स डिजॉल्व होते हैं उसको हम लोग सैप बोलते हैं। अब ये सैप जो है, ये लिक्विड, ये तो धरती के अंदर होता है, ज़मीन में होता है, लेकिन हम लोग को पता है कि जो पेड़ है, पेड़ के, अ, जितने भी, जितना भी ऊपर पेड़ होता है और जितने भी उसके पत्ते हैं, जितने भी उसकी टहनियाँ हैं, उन सबको न्यूट्रिएंट्स मिल जाता है। वो न्यूट्रिएंट्स, वो वाटर उन सब तक पहुंचता है जो वाटर ज़मीन में होता है। तो ये जो ग्रेविटी के अगेंस्ट ये ऊपर उठता है, इसमें Capillarity या फिर कैपिलरी एक्शन का हाथ होता है। उसके अंदर एक्चुअली ट्यूब जैसे कुछ सेल्स जमा होते हैं और इन्हें ट्यूब, ये ट्यूब जो है, ये सेल्स का जो ट्यूब मिलकर बना हुआ होता है, ये एक्चुअली में कैपिलरी ट्यूब की तरह काम करता है और इसी के थ्रू वाटर जो सैप है वो ऊपर की ओर चढ़ता है पेड़ के अंदर। तो यहाँ पे भी आपका कैपिलरी का हाथ है। इवन आपने देखा होगा, जैसे अगर आप दिया जलाते हो तो दिया में आपको पता है कॉटन का बाती हम डालते हैं, ये कॉटन का बाती डालते हैं, राइट। अब दिया के अंदर तेल में अगर कॉटन का एक ये वाला हिस्सा अगर आपने डिप कर दिया तो धीरे धीरे तेल जो है, ऑयल जो है, वो पूरा ऑयल चढ़ जाता है इसके अंदर।
अगेन आपका जो बाती होता है कॉटन का, उसमें छोटे-छोटे होल्स जैसा कुछ होता है या होल्स की तरह कुछ होता है, वो होल्स Capillary ट्यूब का काम करता है और तेल इसके अंदर Capillary, तेल का Capillary राइज हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पे भी आपका Capillary एक्शन आपको बड़े आसानी से देखने को मिल सकता है, ठीक है। इवन केमिस्ट्री के लैब में या फिर अगर आप लैब में काम करते हो, आपने कोई <coughs> सॉरी कोई एक्सपेरिमेंट किया हो, तो आपको यहाँ पे बहुत छोटा सा Capillary मिल जाएगा। उस Capillary को आप अगर पानी में डिप करोगे तो आपको क्लियरली दिखाई देगा कि Capillary के अंदर का जो लिक्विड लेवल है वो बाहर के लिक्विड लेवल के कंपैरिजन में ऊपर उठ चुका है, ठीक है। तो ये सारे के सारे एग्जाम्पल्स हैं Capillary के। अब आगे बढ़ते हैं और हम लोग ये देखते हैं कि आखिर में Capillary एक्शन होता क्यों है। तो हम लोग दोनों का एक्सप्लेनेशन देखेंगे, Capillary राइज का भी और Capillary फॉल का भी, और ये एक्सप्लेनेशन होगा प्रेशर डिफरेंस के बेसिस पे, ठीक है। प्रेशर के बेसिस पे मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। तो यहाँ पे देखो, जैसे मान लो आपका वो सिचुएशन जहां पे आपका लिक्विड अभी तक राइज नहीं हुआ है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हम ये मान के चलते हैं कि आप वो लिक्विड ले रहे हो जो लिक्विड सॉलिड को वेट करता है, गीला करता है, ठीक है, जैसे पानी और ग्लास। तो यहाँ पे ट्यूब आपका ग्लास का बना होगा, ट्यूब हम ग्लास का ही रखेंगे और Capillary ट्यूब, और जो पानी यहाँ पे लेंगे, यहाँ पे जो हम लिक्विड लेंगे वो वाटर लेंगे जो कि सॉलिड को या ग्लास को गीला करता है। तो ऐसे केस में मैंने बताया था कि आपका एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट एक्यूट होता है और इस केस में आपका जो लिक्विड होगा, लिक्विड कॉलम Capillary के अंदर वो राइज होगा, ऊपर की ओर जाएगा। तो यहाँ पे मान के चलते हैं वो सिचुएशन जहां पे अभी तक लिक्विड लेवल राइज हुआ नहीं है, बल्कि लिक्विड लेवल ऊपर उठने से पहले का जस्ट, जस्ट पहले का सिचुएशन हम यहाँ पे मान के चलते हैं। तो यहाँ पे अगर तुम लिक्विड देखोगे तो क्योंकि यहाँ पे एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट एक्यूट है तो आपका लिक्विड लेवल जो होगा वो यहाँ पे कॉन्केव अपवर्ड्स होगा, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। यहाँ पे एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट एक्यूट होने की वजह से ये शेप कॉन्केव अपवर्ड्स होगा, फिर ये पूरा प्लेन होगा यहाँ पे, और यहाँ पे फिर से कॉन्केव अपवर्ड्स हो जाएगा इस तरीके से। यहाँ पे भी वही हाल होगा ऐसे, और इसके अंदर का भी सिचुएशन। अब देखो ये ट्यूब जो होता है आपका काफी पतला होता है, है ना। तो ट्यूब पतला होने की वजह से यहाँ पे ये जो प्लेन सरफेस है ना वो आपको दिखाई नहीं देगा, क्योंकि यहाँ पे कॉन्केव मिलेगा और यहाँ पे कॉन्केव मिलेगा, तो ये पूरी तरह से कॉन्केव हो जाता है। तो ये सरफेस आपको कॉन्केव ऐसे दिखाई देगा यहाँ पे ट्यूब के अंदर। ट्यूब यहाँ पे पर्पसली इतना मोटा बनाया गया है ताकि मैं आपको एक्सप्लेन कर सकूं, लेकिन मैंने पहले ही बताया था कि आपको ट्यूब काफी पतला लेना है, ठीक है।
अब यहाँ पे मैं चार पॉइंट्स कंसिडर करूँगा। एक पॉइंट जो कॉन्केव सरफेस के ऊपर है, ये पूरा का पूरा लिक्विड है। इस लिक्विड के अंदर हम लोग ने ट्यूब डिप किया हुआ है और ये वो सिचुएशन है जहाँ पे अब लिक्विड जस्ट ऊपर उठने वाला है इसके अंदर, उसके जस्ट पहले का सिचुएशन है। ये पॉइंट ए हो गया, यहाँ पे पॉइंट बी है, यहाँ पे पॉइंट सी है और यहाँ पे पॉइंट डी है। पॉइंट ए जो है वो कर्व सरफेस के जस्ट ऊपर है, मतलब कॉन्केव सरफेस के जस्ट ऊपर है, और पॉइंट बी कॉन्केव सरफेस के जस्ट नीचे। वैसा ही आप सी देखोगे तो प्लेन सरफेस के ऊपर है और डी जो है प्लेन सरफेस के जस्ट नीचे है। ये चार पॉइंट्स है और प्रेशर डिफरेंस की वजह से आप देखो किस तरीके से हम देख सकते हैं कि लिक्विड ऊपर उठ जाता है। अच्छा, अब अगर मैं आपसे ये पूछूँ कि पॉइंट ए और पॉइंट बी कहाँ पे प्रेशर कम है और कहाँ पे ज़्यादा है, तो मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाया है और वहाँ पे आप देख सकते हो इसको, कॉन्केव और कॉन्वेक्स के बीच में प्रेशर कहाँ पे ज़्यादा होता है। तो ये हमेशा ध्यान रखना कि कॉन्केव साइड का प्रेशर हमेशा ज़्यादा होता है। अगर लिक्विड सरफेस प्लेन है तो इसके ऊपर और नीचे का जो प्रेशर होगा वो सेम होगा, लेकिन अगर ये कर्व्ड सरफेस है तो हमेशा कॉन्केव साइड का प्रेशर ज़्यादा होता है। तो कॉन्केव साइड का साइड का ज़्यादा है, इसका मतलब P A will be greater than P B. तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं P A is greater than P B, लिख दिया। अच्छा, अब मैं आपको यहाँ पे बोल रहा हूँ कि अगर मैं ए और सी के बीच में कंपैरिजन करूँ तो क्या होगा। देखो ए भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, सी भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, इन दोनों के यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा क्योंकि ये दोनों पॉइंट्स एयर में है, एटमॉस्फेयर में है। तो क्योंकि दोनों पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर ही है तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ P A is equal to P C, okay. और दूसरी बात ये, मैं ये भी लिख सकता हूँ P C is equal to P D, क्योंकि सी और डी का भी प्रेशर सेम होगा। रीजन ये है कि भाई सी और डी जो पॉइंट्स है वो प्लेन सरफेस के ऊपर नीचे है। मैंने बताया कि प्लेन सरफेस के ऊपर और नीचे का जो प्रेशर होता है वो सेम होता है। तो P C will be equal to P D. अब यहाँ पे ध्यान से देखो, P A is equal to P C and P C is equal to P D, so therefore P A is equal to P D, ऐसा लिख सकते हैं हम लोग। चारों प्रेशर सेम है ना, P A is equal to P D. अब इसको देखो और इसको देखो, पी ए पी बी से बड़ा है और पी ए जो है पी डी के बराबर है, तो मैं पी ए की जगह पे पी डी लिख सकता हूँ ना। तो अगर पी ए की जगह पे मैं यहाँ पे पी डी लिख दूँ तो P D will be greater than P B. अब यहाँ पे पी डी जो है वो पी बी से बड़ा है, इसका मतलब ये, अब ये दोनों पॉइंट्स जो है वो सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे है लिक्विड के अंदर। डी का प्रेशर बी से ज्यादा है। अब सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे लिक्विड इक्विलिब्रियम में तभी रह सकता है जब एक ही हॉरिजॉन्टल लेवल पे हर एक पॉइंट पे आपका प्रेशर सेम हो, लेकिन यहाँ पे नहीं है। और अगर लिक्विड इक्विलिब्रियम में नहीं है, हर पॉइंट पे प्रेशर सेम नहीं है सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे, तो अब लिक्विड फ्लो होगा।
इक्विलिब्रियम में ना रहने की वजह से अब फ्लो होगा। और हमेशा फ्लूइड जो है वो हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर की ओर फ्लो होता है, जब तक कि दोनों का प्रेशर सेम ना हो जाए। तो यहाँ पे आप देखो ये हायर प्रेशर पे है, ये लोअर प्रेशर पे है, लिक्विड अंदर की ओर फ्लो होना शुरू हो जाएगा। ये सेम सिचुएशन यहाँ पे भी होगा, हर एक पॉइंट पे होगा। तो ये हर तरफ से लिक्विड जो है अंदर की ओर फ्लो होगा और लिक्विड लेवल आपका राइज होता चला जाएगा, ऊपर उठता चला जाएगा। और ये तब तक ऊपर उठेगा जब तक इस सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे डी और बी का प्रेशर सेम ना हो जाए। जब प्रेशर सेम हो जाएगा तो फ्लो बंद हो जाएगा और आपका लिक्विड लेवल वहीं पे जाके रुक जाएगा। इस तरीके से आपका लिक्विड लेवल राइज होता है किसी Capillary के अंदर, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे फॉल होने का भी रीजन हो सकता है। फॉल होने का क्या रीजन है? फॉल तब होता है बच्चों जब इसके अंदर हम लोग एक ऐसा लिक्विड भर दें जो लिक्विड सॉलिड को वेट नहीं करता। सॉलिड को वेट नहीं कर रहा है, इसका मतलब समझ रहे हो ना कौन से लिक्विड की बात कर रहा हूं मैं? यस, कौन से लिक्विड की बात कर रहा हूं? मर्क्यूरी की। तो मान लो तुम इसके अंदर मर्क्यूरी भर दो। अब मर्क्यूरी का एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट जो होता है वो ऑब्ट्यूस होता है, क्योंकि वो हमने इसका एक्सप्लेनेशन देखा था, वो सॉलिड को वेट नहीं कर सकता। तो आप देखोगे कि उसका लिक्विड सरफेस जो है वो लिक्विड सरफेस इस तरह से होगा, कॉन्वेक्स अपवर्ड होगा ऐसे। और बाहर भी अगर तुम देखोगे तो ये लिक्विड सरफेस जो है वो कुछ इस तरीके से होगा। तो यहाँ पे कॉन्वेक्स सरफेस बनाएगा, यहाँ पे भी ये देखो कॉन्वेक्स सरफेस बनाएगा, और ये इस तरीके से आपका बन गया। तो मर्क्यूरी अगर डालोगे तो सिचुएशन कुछ ऐसा होगा। अगेन हम चार पॉइंट्स कंसिडर करेंगे, point A, point B, point C और पॉइंट डी। अब सिचुएशन थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा। देखो यहां पे अब हम लिख सकते हैं कि पीए जो है it is less than PB, क्योंकि हमेशा प्रेशर जो है वो कॉन्केव साइड में ज्यादा होता है। अब ये ऊपर वाला जो है कॉन्वेक्स साइड हो गया और नीचे वाला कॉन्केव साइड हो गया, तो कॉन्केव साइड का प्रेशर ज्यादा होगा, तो पीबी या फिर ऐसे लिख दो PB is greater than PA. PB का प्रेशर, पीबी प्रेशर जो है वो पीए से बड़ा हो गया। ओके, क्लियर है ना? सी अगेन ए और सी का प्रेशर सेम होगा क्योंकि एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, PA is equal to PC and PC is equal to PD. Again ये प्लेन सरफेस के ऊपर नीचे है तो पीसी और पीडी इक्वल होगा। तो हम अब देखो यहाँ पे क्या कर सकते हैं, पीए पीसी के बराबर, पीसी पीडी के बराबर है, तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे PA is equal to PD, right, PA is equal to PD, और पीडी की जगह पे आप पीए लिख सकते हो, दोनों इक्वल है। तो यहाँ पे देखो पीए की जगह पे आप पीडी लिख दो तो PB is greater than PD हो गया।
मतलब यहाँ का प्रेशर अब ज्यादा है इस केस में और यहाँ का प्रेशर कम है, सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे है, तो अब ज्यादा प्रेशर से कम प्रेशर की ओर लिक्विड फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है। तो अब जब ये बाहर निकल रहा है लिक्विड, तो ऑब्वियस सी बात है कि इसका हाइट जो है वो कम होने लगेगा और ये तब तक फॉल होगा इसका जब तक प्रेशर जो है वो इक्वल नहीं हो जाता सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे। मतलब आप समझ लो कि अगर मैं इस हॉरिजॉन्टल लेवल पे आ गया हूं तो आपका जो प्रेशर है वो हर पॉइंट पे सेम होगा। अगर सेम नहीं है तो फिर वो और नीचे आएगा तब तक जब तक आपका लिक्विड लेवल सेम नहीं हो जाता। तो इस तरीके से अगर एक सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे जब प्रेशर इक्वल हो जाए तो आपका ये लिक्विड फॉल होना बंद हो जाता है। तो इस तरीके से लिक्विड राइज भी हो सकता है, फॉल भी हो सकता है, और इसी राइज और फॉल को हम लोग बोलते हैं कैपिलरी एक्शन या फिर Capillarity. ठीक है, अगले लेक्चर में हम लोग क्या करेंगे, कैपिलरी राइज कितना हुआ है और कितना नीचे गया है, मतलब कितना हाइट वो ऊपर जा रहा है और कितना हाइट नीचे जा रहा है, इस हाइट का हम लोग डेरिवेशन करेंगे, इसका एक्सप्रेशन हम लोग डिराइव करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, थैंक यू।